यह कि इस्तिरी और पुस का मिलन नहीं है यह प्रकति और पुस का मिलन है जब प्रकति और पुस एक हो जाते हैं तक पड़िय हो जाती है बिनास हो जाता है दिनवनस हो जाता है लेकिन वह ही कुस और प्रकति दोर हुकुन में विवाउत हो जाते हैं तो रचना और प्रेव दोनों की सुवाद हो जाती है, दोनों का खेश सुवाद हो जाता है, तो सब की सब गोपियां क्या के इकठी हो दी, मदुबन की अंदर, जहां जिसको वो प्रनातुमा नदर देता है, हर जब है प्रनाश हो रहा है, सारी प्रनी के अंदर रास हो रहा है, सब फेड़ पोरों के अंदर रास हो रहा है, सब वक्सियों के अंदर रास हो रहा है, सब बादन बाद रहे हैं, सुर्य चंद्रमा तक रास कर रहे हैं, लेकिन वो दरस्टी चाहिए तह तक गाने के लिए, रास देखने के लिए, रास बहुत उंची स्कीती का सब्थ है, बहुत उंची स्कीती का, रास का आप पसंद हो, रास का अरथ रस, पुरस का अरथ आनद, और आनता का अरख वो प्रम चेतना और उसकी प्राप्ति तो जितने भी गोपियां थी उतने ही उस प्रमात्मा ने उस चेतना ने शरीर भारण किये और सब गोपि के साथ एक एक रूप में नदर आने लगा और सब के साथ खेलने लगा किड़ा करने लगा यह जो बेड़ा दहला खेल शीम तक गोपि का रूप दर दर के राज के अंकर पर वेशने के मांग रहे हैं कितने उसी शक्ति होगी कितने उसी स्क्रिटि होगी सब अणो करनान के देवी देवता सब उस पर बखे रहे हैं अंदर खेल शत्र रहा है यह खेल कोई वासना का नहीं था आप ये वासना की तो उसक्रिती बहुत पीछे रहे गई, बहुत पीछे रहे गई, मैं ये भी नहीं रूनगा कि ये वासना कोई बड़ा गारिया है, निशेद है, नहीं होना चाहिए, ये भी सब्सक्रियोद नहीं करूबा, क्योंकि वहां जो खेल हो रहा था, हमने बड़ा नजदीक से अनुगो किया है, उस सत्रम चेकना ने केपाद अरश्ती करके सब कुछ अनुगो कराया है, वहां इस्तरी इस्तरी नहीं रहती, हो जाता है इस्तरी करूब, श्रीर का भान ही नहीं रहता, अपने आप को हो देती है, अपना स्थित्तों ही मिटा देती है, रहती है तो केवल बो आत्मा, जो स्प्रमात्मा को पाने के लिए तरफ रही है, हर स्थिती तक, किसी भी हद तक, सब कुछ जो समरपन कर चुकी है, उसने सेश कुछ भी नहीं बचाया, जिस पताय से सुदामा जी ने सेश बता लिया था, छुपा लिया था, लेकिन जो राज के अंदर गोटियां पहुंची है, उन्होंने कुछ भी नहीं चुपाया है, सब कुछ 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 तनया के अरपन कर दिया है, जब सब कुछ हरपन हो जाता है उसके चरणों में, वो जो च वो अपने आक मिस्टिती से उढ़ने लगता है, और सरीर भाओ व से दूर पहुचने लगता है, जब सरीर भाओ धंग होता है तब वो प्रेह की सरवात होती है, प्रेह के लिए भी दोग आए उसक्ता होती है. प्रेव जो जिसकी स्थिति एद्वत की है, कोई बार आप लोगों ने में रोप यह होगा, चाहे को कुछ भी कहता रहे, जो सादू संत महासुमा हैं, वो कुपिना सुने ही उपर से उतार देते हैं, क्या जाय रचो दो, विचार तक नहीं करते हैं, क्यों? क्यों कि उस स्थि स्थिति में होते हैं, वहां विचार भी नहीं होता, क्या होता है वहां, वहां कुछ भी नहीं होता, निर्विचार स्थिति, क्यों ज्यान में, क्यों प्रेव में, तो एका कार ही रहता है, फुद, फुद में ही फैरा होता है, दूसरा वहां पुर्फी नहीं होता है, जो न राज की इस्तिती है, ये भूंत गहरी, जब समद नहीं था, जब वासा नहीं थी, जब वासा से प्रेज आ ये जिन, कोई भी वासा नहीं थी, उससे में मिनर्दे था, इसारे जिये जादे थे, लोग इसारे अगर करके समझाते थे, फोसिस करते थे, और दूसरा सो समझने वाला जो वो समझ भी जाता था, पड़ी नजदी की वासा है, इसे गेस्टर की वासा भी बोलते हैं, नद्य की वासा, जिए उससे नजदी को होती है, एजवत और जवत के फो बीच का भेद है, मिलकुल बीच की वासा है, इसे जवत भी नहीं होता, जवत में समझ होता है, जो का भाल होता है, लेकि नद्य में, रास में, अपने आप को भी खो देता है, के वन वहीं रहता है, और वहीं दिखाई देता है, उसी की ताकत है, उसी का सब कुछ है, और सब कुछ उसी के अंजर खो जाता है, और वहीं कर देता है, उसके बिना कोई कुछ नहीं कर सकता, प्रेट की जब अधरों के उपर वेनु बदी दोड़ी चली आई मदोर्बन की अंदर और सिर्वात होदी । आपने हनुमान जी का स्रिटर बहुत देखा होगा। सुना होगा। पढ़ा होगा। चलने की कोशिश की होगी। लेकिन जो समत गोपियों पे पे कुन सब्तों का हनुमान जी नहीं सुना अज तक परियोग किया होगा। नहीं ही कर सकती, तो कि उनका भाव किसरा है, वो स्वामी और सेवक का भाव है, वो बिल्कुल अलग रस्ता है, वो तो एक सबत भी नहीं बोल पाएंगे, जन वो चलते थे, सेवक, दोर दोर करके आके, पीछे मुर मुर के राम को देखते रहते थे, कितना भावती बाव होगा, तलाएं कम नहीं थी, हम यह नहीं कहेंगे कि हन्मान जी सक्ति साली नहीं थे, यह स्री राम से कम जोड थे, उना तादक में कम थे, लेकिन।